नमस्कार, मैं हूं चिराग ठाकुर और आप देख रहे हैं MP Tak. हम एक बार फिर आ गए हैं आप तक मौसम का हाल लेकर। एमपी में सितंबर के अंत तक कई जिलों में झमाझम बारिश का दौर देखने को मिला। आखिरी दौर की इस बारिश ने किसानों को भी परेशान किया और उनकी फसलों को भी नुकसान पहुंचाया। बहरहाल अब बारिश का दौर थमने की ओर है। बुधवार के दिन भी अधिकतर जिलों में तेज धूप देखने को मिली है, लेकिन गुरुवार के लिए कई जिलों में बारिश की गिरने की संभावना मौसम विभाग ने जता दी है। मौसम विभाग ने खरगोन, बड़वानी, खंडवा, बुरहानपुर जिलों में गरज चमक के साथ हल्की बारिश होने की संभावना जताई है। मौसम विभाग ने इन जिलों के लिए बारिश का येलो अलर्ट जारी किया है। फिलहाल आपको यह भी बता दें कि एमपी में अब मानसून की विदाई का वक्त आ चुका है। एमपी में इक्कीस जून को मानसून एंटर हुआ था और एक सप्ताह के अंदर अंदर पूरे प्रदेश में एक्टिव हो गया था। ग्वालियर चंबल के इलाके में ये सबसे लेट पहुंचा था, लेकिन इन्हीं जिलों में सबसे पहले इसकी विदाई होना शुरू हुई है। बारिश की बात करें तो प्रदेश में अब तक एवरेज चवालीस दशमलव एक इंच बारिश हो चुकी है, जो मानसून के सामान्य कोटे सैंतीस दशमलव तीन इंच के मुकाबले अठारह प्रतिशत अधिक है। बारिश के मामले में जबलपुर संभाग सबसे आगे रहा। यहाँ के मंडला जिले में सबसे ज्यादा बारिश हुई है। मंडला में साठ दशमलव छह इंच से ज्यादा पानी गिर चुका है। वहीं सिवनी में छप्पन दशमलव आठ इंच पानी गिरा है। मौसम विभाग ने ग्वालियर, भिंड, मुरैना, दतिया, शिवपुरी और श्योपुर से मानसून की विदाई की घोषणा कर दी है। मौसम विभाग के मुताबिक अभी प्रदेश में कोई भी ऐसा सिस्टम एक्टिव नहीं है जो बारिश करा दे। लोकल सिस्टम की वजह से जरूर कुछ जिलों में हल्की बारिश हो सकती है, लेकिन तेज बारिश होने के आसार अभी कहीं भी प्रदेश में दिखाई नहीं दे रहे हैं। आपको यह भी बता दें कि आने वाले दिनों में कई जिलों से मानसून विदा हो जाएगा और दस तारीख तक पूरे प्रदेश से इसकी विदाई हो जाएगी। इससे पहले प्रदेश में गर्मी का असर देखने को मिल सकता है। हालांकि बीस अक्टूबर के बाद से प्रदेश में रातें ठंडी होने लगेगी और सर्दी की आहट देखने को मिल सकती है। एमपी से जुड़ी बाकी तमाम खबरों के लिए आप देखते रहें।